Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग supertet परीक्षा के लिए आपके सिलेबस में dainik_jeevan_me_vigyan का भी जो है सिलेबस में पोर्शन दिया हुआ है, तो उसके लिए हम महत्वपूर्ण 50 प्रश्न देखेंगे जो आपके जीवन, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान से संबंधित होंगे। आपकी परिच्छेदीय किताबों से चुनिंदा प्रश्नों को इसमें रखा गया है पहले पार्ट में। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, फलों में, फलों के मीठे स्वाद का कारण क्या है? फलों के मीठे का स्वाद का कारण क्या है? माल्टोज, राइबोज, लैक्टोज, फ्रक्टोज। तो कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, फ्रक्टोज। ठीक है, फ्रक्टोज के कारण ही जो है फलों में मीठापन आता है। फलों में मीठापन शर्करा के कारण होता है और फ्रक्टोज में जो है शर्करा पाया जाता है। ठीक है, इसलिए जो है फलों का स्वाद जो है हमेशा मीठा होता है। ठीक है, और एक प्रश्न यहाँ से और भी बनता है कि फ्रक्टोज एक मोनोसैकेराइड है। ठीक है, फ्रक्टोज एक मोनोसैकेराइड है, मोनोसैकेराइड है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। ये पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा मोनोसैकेराइड है, तो फ्रक्टोज को ही मोनोसैकेराइड कहा जाता है या फ्रक्टोज में मोनोसैकेराइड पाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ से सभी पॉइंट को आप लोग तैयार रखिएगा, डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, आयोडीन की कमी से होता है रतौंधी, कर्क रोग, घेघा रोग, अस्थि सुषिरता। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, घेघा रोग। ठीक है, शरीर में आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि में वृद्धि हो जाती है, जिससे जो है घेघा रोग उत्पन्न हो जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक अम्ल अंगूर, इमली और केला में प्रचुर मात्रा में विद्यमान रहता है? कौन सा कार्बनिक अम्ल जो है अंगूर, इमली, केला में विद्यमान रहता है? एसिटिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, टार्टेरिक अम्ल। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अंगूर, इमली और केला में जो है टार्टेरिक कार्बनिक अम्ल पाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आनुवंशिक रोग नहीं है? प्रश्न में नहीं पूछा है। रतौंधी, रंजकहीनता, हीमोफीलिया, बढ़ाता। तो रंजकहीनता, हीमोफीलिया और वर्णांधता ये सभी आनुवंशिक रोग हैं, लेकिन रतौंधी जो है ये विटामिन कमी से होता है। ठीक है, विटामिन ए की कमी से जो है रतौंधी होता है। तो यहाँ पे प्रश्न में नहीं पूछा है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? विटामिन बी ट्वेल्व, यहाँ पे ट्वेल्व नीचे होगा इस तरह से B twelve. Vitamin B twelve की कमी से प्रति अरक्तता होता है, सही है। विटामिन सी की कमी से प्रतिस्कर्वी कारक होता है, ये भी सही है। विटामिन डी की कमी से बंध्यता रोधी कारक होता है, ये आपका गलत हो जाएगा। ये विटामिन डी से नहीं बल्कि किससे होता है? ये विटामिन ई से, विटामिन ई की कमी से जो है बंध्यता रोगी कारक होता है। ठीक है, तो कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। विटामिन ई की कमी से जो है बंध्यता रोगी रोधी कारक होता है और विटामिन के से जो है प्रतिरक्त स्रावी कारक होता है। तो ये चारों ही महत्वपूर्ण है आपके लिए, आप लोग चारों ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक गैस का मुख्य भाग है? प्राकृतिक गैस का मुख्य भाग है, तो प्राकृतिक गैस का मुख्य भाग होता है मीथेन। ठीक है, यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि प्राकृतिक गैस एक रंगहीन, गंधहीन, पर्यावरण अनुकूल ऊर्जा स्रोत है। यह कई गैसों का जो है मिश्रण होता है, जिसमें मुख्य रूप से मीथेन को शामिल किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पशुओं को दिया जाने वाला कौन सा दर्द निवारक भारत में गिद्धों के लगभग विलुप्त होने के लिए उत्तरदायी है? तो ये हो जाएगा डिक्लोफेनिक। डिक्लोफेनिक एक दवा होती है जो पशुओं को दर्द में दिया जाता है और वह दवा खाकर जब पशु मरते हैं तो उनको जो है गिद्ध के द्वारा जो है खाया जाता है, जिससे जो है गिद्ध भी मरने लगते हैं, विलुप्त होने लगते हैं। ठीक है, तो वो दवा है डिक्लोफेनिक। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय विकिरणों में से किसकी ऊर्जा अधिकतम होती है? तो जो विद्युत विकिरण होता है इसमें क्रम से लगाने के लिए पहले नंबर पे आता है आपका रेडियो तरंग, उससे बड़ा होता है आपका माइक्रोवेव, ठीक है, उससे बड़ा आपका होता है अवरक्त किरणें, ठीक है, उससे बड़ा होता है आपका दृश्य प्रकाश, ठीक है, उससे बड़ा होता है आपका पैराबैंगनी किरणें, उससे बड़ा होता है आपका एक्स किरणें, उससे बड़ा होता है आपका गामा किरणें। ठीक है, तो यहाँ पे गामा नहीं दिया है, दूसरे नंबर पे जो है एक्स किरणें, ये आपका सबसे अधिक तो इसमें जो है सबसे अधिकतम ऊर्जा प्रवाहित होती है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगर गामा दिया होता तो गामा में सबसे अधिकतम ऊर्जा चुंबकीय विकिरणों में होती। ठीक है, तो ये क्रम आप लोग याद रखिएगा। पहला रेडियो तरंग, माइक्रोवेव, अवरक्त विकिरण, दृश्य प्रकाश, पराबैंगनी किरणें, यक्ष किरणें, गामा किरणें। ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, ध्वनि का वेग अधिकतम होगा निर्वात में, वायु में, जल में, इस्पात में। तो ध्वनि का वेग अधिकतम कहाँ पे होगा? तो ये इस्पात में होगा, ठीक है, डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। द्रव में तीव्र होती है, ठोसों में तीव्रतम होती है, लेकिन ध्वनि का वेग इस्पात में सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। गैस में अत्यंत धीमी होती है और निर्वात में ध्वनि का, ठीक है, निर्वात में ध्वनि की वेग जो है होती ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, इस्पात में सबसे ज़्यादा ध्वनि का वेग होता है। अगला क्वेश्चन है, आइंस्टाइन को निम्न में से उसके किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए, ठीक है। अट्ठारह सौ उन्यासी ईस्वी में जर्मनी में जन्मे अल्बर्ट आइंस्टाइन को प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या एवं इसके नियम के आविष्कार का श्रेय प्राप्त है और इस कार्य के लिए इन्हें जो है 1921 में भौतिक का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों में से कौन अर्धचालक है? एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, चांदी, सीसा। तो इसमें से अर्धचालक कौन है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सिलिकॉन। सिलिकॉन और एक आता है जर्मेनियम, ठीक है, जर्मेनियम ये भी जो है अर्धचालक में आता है। तो इन दोनों नाम को याद रख-, याद रखिएगा, सिलिकॉन और जर्मेनियम एक अर्धचालक हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत किसको माना जाता है? तो आप लोग जानते होंगे आंवला में विटामिन सी सबसे प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड, इसको भी पूछा जाता है, एस्कॉर्बिक एसिड, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं वह है, तो पौधे किस रूप में नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं? तो वो नाइट्रेट के रूप में प्राप्त करते हैं। यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। पौधे जो है इस नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए वायु अथवा जल में घुलनशील नाइट्रेट के रूप में इसका प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बायोगैस संयंत्र से निष्कासित निम्नलिखित में से कौन सी गैस ईंधन गैस के रूप में उपयोग में आती है? तो ये है मीथेन, ठीक है, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बायोगैस संयंत्र से उत्पादित बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन गैस होती है, जिसे जीवाश्म ईंधन के स्थान पर ऊर्जा उत्पादन के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित तापमापियों में से किसे पायरोमीटर कहा जाता है?
तो विकिरण तापमापी को, ठीक है, विकिरण तापमापी को जो है पायरोमीटर कहा जाता है। यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डायनेमो एक युक्ति है जो परिवर्तित करती है। तो डायनेमो से जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वायु की गति निम्नलिखित में से किसके द्वारा नापी जाती है? तो ये एनीमोमीटर के द्वारा वायु की गति नापी जाती है। यहाँ पे आपका बी ऑप्शन इस पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव की सामान्य स्वस्थ आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि का न्यूनतम दूरी मानी जाती है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी मानी जाती है स्वस्थ मानव आंख के लिए? तो वो है 25 सेंटीमीटर। ठीक है, अगर आप किताब पढ़ते हैं तो 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रख करके ही किताब पढ़ते हैं। अगर सही रूप से दिखता है तो आपको स्वस्थ आंख के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में कैल्शियम विद्यमान है? तो जिप्सम में कैल्शियम विद्यमान रहता है। ठीक है, जिप्सम एक खनिज है जिसमें सूक्ष्म तत्व गंधक एवं कैल्शियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ठीक है, तो जिप्सम का सूत्र भी कभी-कभी पूछ देता है, तो C A S O four into two H two O, इसको भी आप लोग याद रखिएगा, टू एच टू ओ। ठीक है, जिप्सम का सूत्र भी कई बार पूछा जा चुका है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ प्रोटीन नहीं है? कौन से पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो कपास में प्रोटीन नहीं पाया जाता है। ठीक है, कपास एक मुलायम रोएदार स्टेपल रेशा होता है। ठीक है, और केस बाल, लूता रेशम और खुर, ये सभी में जो है प्रोटीन विद्यमान रहता है, प्रोटीन से बना रहता है। तो यहाँ पे नहीं पूछा है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी एवं बहिःस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अंतःस्रावी बहिःस्रावी दोनों ग्रंथियां पाई जाती हैं किसमें? तो ये अग्नाशय में। ठीक है, यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है और हमेशा पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, चावल आहार में पालिश किए हुए चावल के मानव आहार में पालिश किए हुए चावल के उपयोग से निम्नांकित रोग हो जाता है। अगर पालिश किए हुए चावल को आप खाते हैं तो कौन सा रोग होगा? तो वो बेरी बेरी नामक रोग हो जाएगा, जो विटामिन बी वन की कमी से हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है?
तो विटामिन बी सिक्स प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? धान की चोकर, राइस ब्रान में, ये आपका सही है। विटामिन बी टू कांड यकृत तेल, ये आपका गलत हो जाएगा। विटामिन बी टू के लिए आपको हरी सब्जियाँ, फलियाँ, दूध, इस सब का प्रयोग करने से आपको विटामिन बी मिलता है, तो यहाँ पे दूसरा नंबर आपका गलत हो जाएगा। विटामिन ई गेहूँ अंकुर तेल से सही है और विटामिन के अल्फा अल्फा ये भी आपका सही है। तो यहाँ से कौन सा सही युग्म सुमेलित नहीं है? तो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। विटामिन बी टू ये कांड यकृत तेल से नहीं बल्कि साग सब्जी, हरी साग सब्जी, फलियाँ, दूध से मिलती हैं, ठीक है। और कांड यकृत तेल जो है ये पाया जाता है आपका विटामिन ए में, ठीक है। तो इन दोनों को आप लोग याद रखिएगा। कार्ड यकृत तेल से जो है विटामिन ए की प्राप्ति होती है और विटामिन बी टू में जो है प्राप्ति करने के लिए हमें हरी सब्जी, अंडे, फलियां, दूध, ये सब का प्रयोग करना चाहिए। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, माँ का दूध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, किंतु इसमें निम्नलिखित का अभाव होता है। माँ के दूध में किसका अभाव रहता है? तो लौह तत्व का इसमें अभाव रहता है, ठीक है। माँ का दूध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, किंतु इसमें जो है लौह पोषक तत्वों का अभाव होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं सौर सेल, ठीक है। सौर सेल या प्रकाश वोल्टीय सेल इसी को कहते हैं, ठीक है। एक विद्युतीय उपकरण है जो प्रकाश वोल्टीय प्रभाव द्वारा जो है प्रकाश ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो सूची दिया हुआ है, इसको मिलान करना है। तो विटीकल्चर किससे संबंधित होता है? तो आप लोग जानते होंगे विटीकल्चर है आपका अंगूर की खेती से, ठीक है। तो ए में आपका चार हो जाएगा। वेजी कल्चर किससे संबंधित है? तो वेजी कल्चर होता है आपका वृक्षों की कृषि से, यहाँ पे बी में आपका तीन सही हो जाएगा, ठीक है। और पीसी कल्चर मछली उत्पादन से, ठीक है। पीसली कल्चर मछली पालन से, आप लोग मछली बनाते हैं तो उसमें मसाला पीस के डालते हैं, तो इससे आप लोग को रिलेट कर लेंगे। तो यहाँ पे सी में आपका दूसरा सही हो जाएगा। ओरेली कल्चर ये होता है सब्जी की खेती से, तो यहाँ पे डी में आपका एक सही हो जाएगा। तो चार तीन दो एक किस कूट में है, आप लोग यहाँ पे मिलान कर सकते हैं। चार तीन दो एक आपका कोट नंबर बी में सही हो जाएगा, ठीक है। ये चारों महत्वपूर्ण है, आप लोग याद रखिएगा। विटीकल्चर अंगूर की खेती, वेजी कल्चर वृक्षों की कृषि, पिसी, पिसी कल्चर मछली पालन, ओरेली कल्चर सब्जी खेती, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन है? तो विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत होता है गेहूं अंकुर का तेल, ठीक है। यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विटामिन ई एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में मानव शरीर में कोशिकाओं को सामान्य रूप से कार्य करने में सहायता प्रदान करता है, जो कि ये गेहूं और अंकुर अंकुरित तेल में पाया जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कर्षण किया जाता है, यानी कुनैन हमको कहाँ से प्राप्त होता है? तो आप लोग जानते होंगे सिनकोना नामक वृक्ष की छाल से कुनैन नामक गोली प्राप्त किया जाता है, जो मलेरिया में उपचार के लिए काफ़ी सहायता प्रदान करता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, ये पूछा है प्रश्न में। तो थायमीन से बेरी बेरी आपका सही हो जाएगा, एस्कॉर्बिक अम्ल से स्कर्वी रोग ये आपका सही हो जाएगा, विटामिन ए से वर्णाता ये आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। वर्णता जो है ये ए, क्या बोलते हैं, विटामिन की कमी से नहीं है होता है, ये एक आनुवंशिक बीमारी है। ठीक है, ये वर्णांधता जो है ये एक आनुवंशिक बीमारी है, ये विटामिन की कमी से नहीं होता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सुमेल नहीं कर रहा है, और विटामिन के रक्त का जन्मना ये भी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा गया है, इसका जल में भार क्या होगा? मान लीजिए नदी है, एक गुब्बारा में दस दो सौ ग्राम जल भर करके जो है उस नदी में डाला जाता है, तो उसका जल में भार क्या होगा, इस गुब्बारे का भार क्या होगा? क्योंकि हम जानते हैं जब कोई वस्तु जल में आंशिक या पूर्ण रूप से डुबोई जाती है तो उसके भार में कमी आ जाती है। यह आभासी कमी उसके द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। अब चूंकि गुब्बारे में जल के अंदर ऊपर तथा नीचे दोनों ओर क्या उत्प्लावन बल लग रहा है, ठीक है, तब क्या हो जाएगा, जल में गुब्बारे का भार क्या हो जाएगा, यानी भार माइनस उत्प्लावन बल, उत्प्लावन बल, ठीक है, तो भार 200 ग्राम है और उत्पा उत्प्लावन बल कितना काम कर रहा है, तो 200 200 ही ग्राम उत्प्लावन बल का कार्य करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे 200 माइनस 200 यानी शून्य हो जाएगा। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। ठीक है, उसका भार जो होगा वो शून्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण प्रेरण पर आधारित युक्ति है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित कौन सी युक्ति है? तो वो है डायनेमो। ठीक है, डायनेमो और विद्युत मोटर विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित युक्ति मानी जाती है। डायनेमो हो गया और जो विद्युत मोटर होता है, विद्युत मोटर, ये दोनों जो है विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित युक्ति मानी जाती है। तो इन दोनों नाम को आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारी जल को कहा जाता है, भारी जल को क्या कहा जाता है? तो डी टू ओ, ठीक है, भारी जल को डी टू ओ कहा जाता है। भारी जल की खोज यूरे नामक वैज्ञानिक ने किया था। ठीक है, यूरे नामक वैज्ञानिक ने इसकी खोज की थी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग है?
तो हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग होता है दंतवल्क, ठीक है। दंतवल्क होता है हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग, जो कि दांत के शिखर पर अत्यंत कठोर सफ़ेद सा चमकीला होता है, ठीक है। और ये जो है कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, कैल्शियम फास्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट का ये बना होता है। तो सबसे मजबूत भाग ये कहा जाता है दंतवल्क को। अगला क्वेश्चन है, शरीर में लोहे की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो शरीर में लोहे की कमी से जो है रक्त क्षीणता हो जाता है, ठीक है। शरीर में लोहे की कमी से रक्त क्षीणता की बीमारी हो जाती है। शरीर में लोहे का प्रतिदिन आवश्यक 10 से 20 मिलीग्राम होता है। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम जो विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी कहाँ पे? तो भारत में प्रथम विद्युत संयंत्र की स्थापना जो है अट्ठारह सौ सत्तानवे में, ठीक है, अट्ठारह सौ सत्तानवे में दार्जिलिंग में, पश्चिम बंगाल दार्जिलिंग में किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज केरल में बहुतायत मिलता है? तो ये है मोनाजाइट, ठीक है। मोनाजाइट जो है खनिज केरल में बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष मात्रक इकाई है। तो प्रकाश वर्ष किसका किसका मात्रक है? तो ये दूरी का मात्रक होता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दृश्य दृश्य वर्णक्रम में सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला रंग कौन सा है? दृश्य वर्णक्रम में सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला रंग कौन सा है? तो वो है आपका बैगनी, ठीक है। बैगनी सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला रंग है और लाल सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य वाला रंग है, ठीक है। इसका लाल का मान होता है seven point five into ten to the power minus five और बैगनी का मान होता है four into ten to the power minus five centimetre होता है, ठीक है। तो इस दोनों को याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा पूछेगा तो लाल रंग का होता है और सबसे कम जो है ये बैगनी रंग का होता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, येजोला है, तो येजोला एक जलीय फर्न है, ठीक है। येजोला एक जलीय फर्न है जिसकी पत्तियों की पृष्ठीय सतह पर पाई जाने वाली गुहिकाओं में रहने वाले जीवाणु एनाबीना एजोली की मदद से यह नाइट्रोजन का स्थिरीकर स्थिरीकरण करके उपज क्षमता में वृद्धि करते हैं, ठीक है। तो ये येजोला जो है एक जलीय फर्न है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भोजन का एक प्रमुख अंग है, तो भोजन का प्रमुख अंग होता है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। भोजन का प्रमुख अंग कार्बोहाइड्रेट होता है। कार्बोहाइड्रेट जो है ये कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के यौगिक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, सरसों के बीज के अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः निम्नलिखित में से किसे प्रयोग में लाया जाता है? अपमिश्रक के रूप में तो ये आर्गोमीन के बीज को, ठीक है, आर्गीमोन के बीज को, सरसों के बीज के अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः आर्गीमोन के बीज का प्रयोग किया जाता है। आर्गो आर्गीमोन मैक्सिकाना मैक्सिको में पाई जाने वाली पोस्ते की एक प्रजाति मानी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक क्रिया के लिए एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यह नियम दिया था। तो यह नियम किसने दिया था? न्यूटन ने। न्यूटन का तृतीय नियम क्या बताता है? न्यूटन के तृतीय नियम को जो है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे? कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे? तो वो होता है माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। माइनस माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड एक ऐसा ताप है जो डिग्री सेंटीग्रेड तथा डिग्री फ़ारेनहाइट में समान होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ होता है, तो शुष्क बर्फ जो है ये ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से आलू का कौन सा भाग खाने योग्य होता है? तो आलू का तना वाला भाग हम लोग खाते हैं। आलू हो गया, प्याज हो गया, शलजम हो गया, ये सभी जो है तना के रूप में हम लोग यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू का कारक है? बर्ड फ्लू का कारक कौन सा है? तो एच फाइव एन वन, ठीक है। बर्ड फ्लू फ्लू जो है एवियन एम्फू एम्फ्लुएंजा नामक रोग का प्रचलित नाम है, जो कि एच फाइव एन वन नामक वायरस के कारण होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन जो है न्यूटन ने किया था, आप लोग जानते होंगे। यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके लिए माध्यम आवश्यक नहीं है? किसके लिए माध्यम आवश्यक नहीं है? तो विकिरण के लिए माध्यम आवश्यक नहीं होता है, यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। विकिरण द्वारा ऊष्मा के स्थानांतरण में किसी माध्यम जैसे वायु अथवा जल की आवश्यकता नहीं होती है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जल से हल्का होता है? जल से हल्का कौन है निम्नलिखित में से? तो सोडियम। सोडियम जो है ये जल से भी हल्का होता है। इसका जो आपेक्षिक घनत्व होता है 0.97 होता है। जल से हल्का होने के कारण यह जल पर तैरने लगता है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाएँ मुख्यतः बनती हैं, तो ये अस्थिमज्जा में बनती हैं। ठीक है, लाल रक्त कणिकाएँ श्वसन अंगों से ऑक्सीजन लेकर के जो है सारे शरीर में पहुंचाने का कार्य करती हैं और लाल रक्त कणिका अस्थिमज्जा में विकसित होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी इसमें सही हो जाएगा।